हर कोई सफर होना चाहता है हर कोई नोकल इलना चाहता है हर कोई पैसा कमाना चाहता है फिर हम सब क्यों नहीं ले पाते हैं हमारी एक सबसे बड़ी भूल होती है और सबसे बड़ी गलती होती है ना जब हमारे पास समस्या आता है तब हम उस समस्या को समधान ढूलते हैं समस्य समस्या आने से पहले ही, समस्या को खत्म कर दिया जाए, तब हम जीतेंगे, मेरे दोस्त, हम सब जानते हैं, जब हमारी हार होती है, या हार के कगार पर हम पहुचते हैं, तब हम महनत को बढ़ा देते हैं, ज़रा सोचिए, यही काम अगर सुरू से किया जाए, जो आप कर रहे हैं, सुरू आत कर रहे हैं, तो सुरू से ही महनत किया जाए, खूम महनत किया जाए, तो यह देखा गया है, यह पाया गया है, कि अंतिम्छन में, जो हमारी हार होती हैं, यह हारने के कगार पर पहुच जाते हैं, तो बहुत महनत करते हैं, हमारे पास समय नहीं होता है, समय खत्म होने को होता है, उस मेह में पहने हैं, तो अपने आपको जगानी की जरूवत है, किसी भी कार्ज में आप सफल होना चाहते हैं, तो आपको समस्या से बचना होगा, समस्या आने पर हम समधान तो करते हैं, ये अच्छी बात है, समस्या आ गया समधान करेंगे, परंतु हम आते हैं, तो हारने के बाद, कई परकार के आप ऐसा कार्ज करने की कोशिश करते हैं, जिससे फिर से जीते हैं, सोचिए कि आपको कितना मेहनत करना पड़ता है, शुरू से सोचिए कि अभी आप पढ़ाई कर रहे हैं, नौकरी लेने के लिए, तो आपको पाच वर्ष तक पढ़ाई नहीं करते हैं, हम यह सोचते हैं, हमारे पास समय हैं, और यही समय हमारे लिए एक समस्या बन जाता है, तो कई परकार से कई रूप में समस्या आ सकते हैं, जैसे कुछ हम गल्तियां कर रहे हैं, पढ़ाई हम नहीं कर रहे हैं, तो जब पढ़ाई आप नहीं कर र को खरका मानते हैं किसी और की बात सुनना नहीं पसंद करते हैं सोचिए जब हमारे पास कोई समस्या आता है तो उस्ता समाधान हम खुद सोच लेते हैं धून लेते हैं और कभी-कभी हम दूसरे से सिर्फ नाम-मात्र का राय विचार करते हैं और यदि वह विचार हमारे यून विफ ना हो तो हम उससे जगारे भी जाते हैं लड़ा जाते हैं मन-मुताओ कर लेते हैं हम बेवकूफ हैं ऐसा कार्ज कभी न करें आप आपसे भी लोग ज्यादा ग्यानी है आपसे भी ज्यादा लोग जानकार है फिर आप अपने-अपको खरखाँ समझ रहे हैं अ आपको बहुत चीजों की जरुवत है, किसी की राय की जरुवत है, विचार करनी की जरुवत है, किसी की बात माननी की जरुवत है, क्योंकि आप किसी भी छेत्र में कार्ज कर रहे हैं, तो उसका अनुहो प्राप्त तो नहीं है, शुरुवात किये हैं, और जो कर रहा है, उसक अच्छी बात है लेकिन अपनी जो समस्या है उस समधान पर अडिमत रहिए कि इसका समधान यही हो सकता है अगला जो कह रहा है वो गलत है कभी-कभी कुछ बच्चे तो उसे जगड़ बैठते हैं तो हमी जो समस्या है उसे आने नहीं देना है अगर समस्या आ गया तो समधान करने के लिए, खुद से भी विचार करना है, लोगों से भी विचार करना है, क्योंकि हो सकते हैं, हमारे विचार, लोगों को विचार, हमारे विचार से सर्वस्रेश्ट हो, आपको, जब आप जैसे इतिहास हम पढ़ते हैं, कही चीजों को, कही घटनावों को हम पढ़ते हैं हम कभी-कभी यह सोच लेते हैं कि हमारी समस्या सबसे बड़ी है इसे लिए उस समस्या का समधानम नहीं कर पाते हैं सोचिए आपसे बुरी इस्थिती में आपसे भी बहुत सारे ऐसे लोग जिन्होंने बुरी परिस्थिती का सामना किया आपकी जो समस्या है एक छोटा समस्या है लोगों की जो समस्या रही होगी वह बड़ी समस्या आप उदारन देख सकते हो तो फिर क्या तुम कायर हो तुम सासी नहीं हो क्या तुम बुद्धी मान नहीं हो तो आपके अंदर हर परकार का बुद्धी होना चाहिए समझ होनी चाहिए तब आप समस्या का समधान कर पाएंगे और ग्यानी वो होते हैं जो समस्या को पास आने ही नहीं देते हैं समस्या आने से पहले ही उस पर वार कर देते हैं वह समस्या खत्म हो जाता है अपने आपको ऐसा बना लो कि आपके पास समस्या आई ही नहीं और हमीशा खुसाल जिन्दगी जीओ सफलता के मार्ग पर अग्रशर हो जाओ